नमस्कार साथियों मैं आपका अपना योग गुरू उमेश जोसी साथियों आज का जो टॉपिक है वह है गौमुखाशन गौमुखाशन किस तरह से करते हैं करने से पहले मैं आप सभी से निविदन करूँगा कि आप हमारे यूटूब चैनल को लाइक करें सैयर करें सबस्क्राइब करें साथिसाथ कमेंट आवश्य लखें तो चलिए किस तरह से करते हैं अभ्यास को सरुपरतम अपने दाहीने पैर को 2 पैर के पास से क्रौस कर लेता हैं इस तीरे से क्रौस कर ले और ये इसडिला जाएं और तदो प्रांद जो पैर उपर होता है उ इसी हाथ को ऊपर की और लाते हैं, उसी हाथ को ऊपर की और लाएं और पीछे से दूसरे वाले हाथ को लॉक कर लेते हैं, लॉक करके गयरतन सीधी रहे और डीप ब्रिथ करते हैं, यहीं से वापिस आते हैं, रिलीज करते हुए और इसको हम दूसरी दिसा से भी करते हैं, opposite leg को आप cross कर लेंगे जो पेर उपर से हैं उसी पेर के side वाले हाथ को उपर की ओर से लाते हैं और opposite hand को अगर आपका हाथ पीछे से पकड़ में यादा तो आप उस हाथ को उपर की ओर support से कर सकते हैं और पीछे lock कर लेते हैं और फिर डीप ब्रिद करते हैं रिलीज वापिस आते हैं तो साथियों हमने अभ्यास किया था अभी गौमुक हासन जैसा कि आप जानते हैं गौमात्त को आप जानते हैं गाय का प्रतेक जो दूद है वहाँ तो सरुपरतम ममत्त प्रदान करने वाला है साथि साथ इस अभ्यास से हमारे वक्षिस्तल चौड़े होते हैं पाचन तंतर में अच्छा खिचा होते हैं लंक्स में खिचा होते हैं हमारे हिर्दे में खिचा होते हैं और हमारे बिसुद्धी चक्र कंठ में भी और साथी साथ सोल्डर में जो सर्वायकल के दिक्कत होती है वहाँ भी दूर होती है तो कहने का अर्थ है गौमों खासन करने से आपके अंदर मम्ता का रस्वी उत्पन्न होता है अर्थाद आपके अंदर करोना दया की भाव भी उत्पन्न होते हैं तो इनी सब्दों के साथ म